सेक्टर पंदरा में वेंडी जो उनके साथ सराब का ठेका खोलने का कहीं ने कहीं जो आसपास के लोग है अस्तानिय लोगों ने जम कर उसका विरोज जता है सबसे बड़ी बाद बताते हैं जो स्तानिय पारसद है जैक कोशिक उन्होंने भी जम कर विरोज जता है और साब सब्दों में बोला है कि अगर यहां से ठेका नहीं हटता है तो मैं यहां पर लोगों के बीच में आकर लोगों के साथ यहां बैठूँँगा और इस ठेके कहीं ने की विरोध जताओंगा तो फिलाल देखिए कि जैकोशिंग ने क्या कुछ का और सबसे बड़ी बात जो आँ स्थानिये लोग हैं उनका कहना है कि हमारे घर है यहां पर बच्चे स्कूल से आते हैं स्कूल जाते हैं और साथ ही पहले वेंडी जोन खोला गया तब भी उसका विरोध किया गया है तब देखना यह होगा कि आने वाले समय में क्या वहां पर सराब का ठेका खोला क्योंकि सराब के ठेके सही कही न कहीं जो है सबसे ज़्यादा कमाई जो है वो लगातर सरकार को होती है अब देखना यह होगा कि सरकार उसके पर क्या एक्षन लेती है क्योंकि ऐसा अमूमन देखा गया है कि जहां जहां भी सराब के ठेके खोलने के लिए कयावत की गई है या फिर सराब के ठेके खोलने के लिए बंद करने के लोगों ने विरोध जता है, बावजुद उसके वहाँ सराब के ठेके के हमने खबर दिखाई थी, जहां पर सराब के ठेके के लोगों ने विरोध किया थे, लेकिन बावजुद उसके सराब के ठेके के जो लोग विरोध क यहां पे हम ठेका नहीं कुल जिसने में अलोट की एक्सेसाइज के सरकार ने क्या हूं उसके विरोध नहीं है थेका यहां खुल नहीं है कुषिक जी क्या मामला होगे पिछे आप लोग खड़े होगे इकठे हैं यहां पर जो ठेकेदार थे वह यहां पर खड़े थे उन्हें अमने बोला कि यहां पर रेजिडेंस एरिया है पिछे कर हैं वह यहां पर चेका नहीं हो जाते हैं अब एक्साइज डिपार्टमेंट के तरफ से उनको एक्साइज डिपार्टमेंट से अलोट होगा लेकिन एचस्वीप ने अभी उनको पूई जगानी दी और वैसे भी हम यहां पर खोलने भी ने देंगे क्योंकि यहां पर घर है घरों के पास ठेका नहीं होता है इसनि दो नंबर में खुलने लगे लिए पर भी सेनि लेटर नहीं है यहां पर आलोटमेंट लेटर नहीं है झाल झाल झाल